ग्वालियर पुलिस ने सीएम सचिवालय का फर्जी अधिकारी बनकर ठेकेदार को धमकाने वाले आरोपी को गिरफ्तार किया है। आरोपी ने स्वच्छ भारत मिशन दो में टेंडर न डालने और 30 प्रतिशत कमीशन के लिए ठेकेदार को धमकाने का आरोप है। पकड़े जाने के बाद पूछताछ में आरोपी ने खुद को सीएम हाउस से जुड़ा होना बताया था और भोपाल में मुलाकात के दौरान एक होटल में धमकाते हुए ठेकेदार से यह भी कहा कि निविदा मिल भी गई तो भोपाल से वो भुगतान नहीं होने देगा। ठेकेदार की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर उसे गिरफ्तार कर लिया है। वहीं पुलिस आरोपी से पूछताछ कर रही है। दरअसल ग्वालियर के महाराजपुर थाना क्षेत्र के डीडी नगर में रहने वाले रविशंकर श्रीवास्तव ने crime ब्रांच पुलिस से शिकायत की थी। नगरीय प्रशासन और विकास विभाग म प्रशासन द्वारा स्वच्छ भारत मिशन शून्य दो के तहत प्रदेश में सभी जिलों में नगरीय निकायों द्वारा बायोमाइनिंग ऑफ लीगेसी वेस्ट के नगरीय निकायों के टेंडरों के संबंध में निविदाएँ आमंत्रित की गई थी, जिसमें उसके द्वारा जिला मुरैना और जिला भिंड की निविदाओं में भागीदारी की गई थी। इसी को लेकर अभिमन्यु, जो कि वेंकटेश कॉलोनी इटारसी मप्र का रहने वाला है, ने रविशंकर को सीएम सचिवालय का अधिकारी बनकर धमकी दी थी कि स्वच्छ भारत मिशन दो में टेंडर न डालने और अगर डालता है तो 30 प्रतिशत कमीशन के लिए ठेकेदार को धमकाया था। आरोपी ने खुद को सीएम हाउस से जुड़ा होना बताया था और भोपाल में मुलाकात के दौरान एक होटल में धमकी दी और कहा कि निविदा मिल भी गई तो वो भोपाल से भुगतान नहीं होने देगा। इसके बाद ग्वालियर crime ब्रांच पुलिस ने आरोपी अभिमन्यु के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया और उसे इटारसी से गिरफ्तार कर लिया। बताया जा रहा है, आरोपी अभिमन्यु एक रिटायर्ड एसआई का बेटा है और उक्त के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी जुटाई जा रही है।
सर एक आरोपी पकड़ा गया है क्या पूरा मामला है किस तरह से?
देखिए, crime ब्रांच ग्वालियर में एक आरोपी है जिसका नाम है मन्नू उर्फ अभिमन्यु। इसकी अरेस्ट की गई है। ये बेसिकली ग्वालियर में एक फर्म थी जो नगर पालिका नगर निगम से टेंडर वगैरह लेती है। तो इस आरोपी ने अपनी झूठी पहचान स्थापित करके अपने उच्च संपर्कों का हवाला दिया और उसको पहले तो ये धमकाया गया कि वो भिंड और मुरैना के टेंडर ना डाले। <clears throat> बाद में इस व्यक्ति ने इसको भोपाल बुलाया। भोपाल में मैरियट होटल में इनकी मीटिंग हुई। मैरियट होटल में उसके द्वारा बताया गया कि आपको यदि नगरीय प्रशासन और विकास विभाग के टेंडरों में काम करना है तो हमारे हिसाब से चलना पड़ेगा और जो बड़े टेंडर हैं जो कि पचास हज़ार टन के ऊपर के जो टेंडर हैं उन टेंडरों में भागीदारी ना करें। यदि आप इन टेंडरों में भागीदारी करना चाहते हैं तो तीस परसेंट का हमको शेयर देना पड़ेगा।
इसके बाद से जो व्यक्ति यहाँ की जो फर्म थी एस आर मैप टेक्नोलॉजी, इसकी फर्म का जो मालिक है रविशंकर, इसने क्राइम ब्रांच थाने पहुँच के रिपोर्ट की कि अभिमन्यु नाम का व्यक्ति है जो अपने को मुख्यमंत्री सचिवालय में काम करना उससे जुड़ा हुआ बताता है और इसके दबाव और प्रभाव के कारण हम लोग जो बड़े टेंडर है उसमें भागीदारी नहीं कर पा रहे हैं। तो इसकी सूचना के आधार पर क्राइम ब्रांच में एफआईआर दर्ज की गई धोखाधड़ी और अड़ीबाजी के संबंध में। इसके बाद इसको अरेस्ट किया गया है। अरेस्ट करने के बाद कोर्ट में प्रोड्यूस किया गया। अभी ये पाँच दिन की पुलिस रिमांड पे है। इससे प्राइमरी पूछताछ में पता लगा है कि व्यक्ति मूल रूप से इटारसी का रहने वाला है। इसका नाम मन्नू है। अभिमन्यु नाम का कोई भी डॉक्यूमेंट इसने भी प्रोड्यूस नहीं किया है। तो इसकी अभी इन्वेस्टिगेशन की जा रही है कि इसने <clears throat> इसके किस प्रकार के संपर्क थे और मैरियट होटल में हमारी जो लोकल की यहाँ की जो फर्म है एस आर मैप टेक्नोलॉजी, इसको किस प्रकार से धोखाधड़ी इसके साथ की गई, किस प्रकार से इसके साथ दबाव डाला है।
सर इसके अलावा पहले भी किसी के साथ में ये इस तरीके की घटना कर चुका है?
देखिए, अभी जो रिपोर्ट हुई है वो ग्वालियर की फर्म के प्रोपराइटर की तरफ से हुई है। ये व्यक्ति अपनी झूठी पहचान स्थापित करके इस प्रकार का दबाव डाल के धोखाधड़ी की गई है। अभी इसे पूछताछ की जाएगी कब से ऑपरेट कर रहा है, मैरियट होटल में किस किस नाम से रुका है। तो इस बात की संभावना है कि और भी लोगों के साथ इसके कनेक्शंस रहे होंगे। तो पुलिस रिमांड पे पूछताछ की जा रही है इससे।